तो भाई साहब यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ freefire की आईडी को अनबैन कैसे करना है। तो भाई साहब फ्री में रेडीम कोड लेने के लिए आपको गूगल पे सर्च करना है रेडीम ड्रॉप एचडी और यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा रेडीम ड्रॉप एचडी इमेज और यहाँ पे आपको कर देना है क्लिक। जैसे यहाँ पे आप क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे आपको इस टाइप की वेबसाइट देखने मिल जाएगी। इस पे आपको देखने मिलेगा सर्च बॉक्स, तो ये सर्च बॉक्स पे आपको क्लिक करना है। आपको यहाँ पे लिखना है एफ एफ गूगल रेडीम करके। ये जैसे आप सर्च करोगे और यहाँ पे आप लोग को देखने मिलेगा colourful canopies F F Google redeem. तो ये पोस्ट को आपको क्लिक करके ओपन कर लेना और यहाँ पे आप लोग को बहुत सारे फोटोज देखने मिलेगा। नीचे आना है और नीचे जब आओगे तो आप लोग को नीचे देखने मिलेगा, देखो थोड़ा टाइम लगेगा और यहाँ पे आप लोग को रेडीम कोड वन टू थ्री देखने मिलेगा। तो किसी एक पे क्लिक कर लेना और आप लोग तीनों ले सकते हो। आप लोग को देखने मिलेगा स्टार्ट वेरिफिकेशन का बटन, इस पे क्लिक कर लेना है, किस पे भी क्लिक करके वन टू थ्री पे और यहाँ पे जैसे क्लिक कर लोगे दस सेकंड रुकना है यहाँ पे। उसके बाद वेरीफाई टू कंटिन्यू पे और यहाँ पे वेरीफाइंग होगा और यहाँ पे आएगा क्लिक here to continue पे। देखो जिसको भी मिलता है ना रेडीम कोड तो आप लोग नीचे कमेंट कर देना। और यहाँ पे आपको बता दूं, यहाँ पे आप आ जाओगे ये नए पेज पे और यहाँ पे लोडिंग लेगा और लोडिंग लेने के बाद ये रेडीम कोड आपको शो हो जाएगा। तो इस तरीके से रेडीम कोड वन टू थ्री आप जाके जल्दी से ले लो। freefire की आईडी को अनबैन कैसे करना है, लेकिन यहाँ पे आपको क्लियरली बता दूं, आप वीडियो भगा के मत देखना। मुझे पता है आप भगा भगा के देखते हो और आपको यहीं पे बता दूं, अगर आप भगा के देखोगे तो मैं आपको गारंटी देता हूं आपको समझ में नहीं आएगा और आप बाद में नीचे कमेंट आके करोगे कि भाई नहीं हुआ। लेकिन आपको ये वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूं कैसे अनबैन करना है और आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा। जी हाँ दोस्तों, आपको आईडी अनबैन का प्रूफ भी बताने वाला हूं ये वीडियो में। तो इसी के लिए मैंने स्टार्ट में बोल दिया है, अगर आप वीडियो भगा के देखोगे तो आपको समझ में नहीं आने वाला है कि कैसे freefire आईडी जो बैंड हुई है उसको अनबैन कैसे करना है। तो भाई वीडियो को अच्छे से एंड तक देखना, ज्यादा बड़ी मैंने नहीं किया है क्योंकि भाई यहाँ पे डिटेल है मैंने एक्सप्लेन किया है, तो अच्छे से सुनना समझना। ये वीडियो भाई भगा के देखने लायक नहीं है, सीरियस वीडियो है, तो भाई अच्छे से देखो, सुनो, समझो, उसके बाद आप जाके अपना वही प्रोसीजर करना जो मैंने ये वीडियो में आपको बताया है। तो भाई आपको प्रूफ भी बताऊंगा जिससे आपको संतुष्ट हो जाएगा कि भाई freefire की आईडी मेरी भी अनबैन हो जाएगी। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो भाई यहाँ पे मैंने रिपोर्ट निकाला था अपने चैनल का। आप लोग इन लोगों की तरह हरकत मत करना, जैसे सौ लोग वीडियो देखते हैं मेरे चैनल पे तो नाइनटी नाइन लोग भाग जाते हैं, एक लोग सब्सक्राइब करते हैं। तो यार इस तरीके से हरकत आप मत करना। चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हो तो बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे भी कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। फ्री में होता है, मैं अपना काम करता हूं, आप भी ईमानदारी से अपना काम करो, क्योंकि मुझे हिम्मत मिलती है आप लोग के इसी सपोर्ट से और भी अच्छे अच्छे कंटेंट डालने के लिए। तो यहाँ पे आपको मैं डिटेल में बताने जा रहा हूँ कैसे अपना freefire आईडी अनबैन कर सकते हो। देखो यहाँ पे जब आपकी आईडी बैंड हुई थी ना, तो आप लोग ने बहुत जगह देखा होगा, ये कर लो वो कर लो, लेकिन उससे काम नहीं बना था। आपको ये वीडियो में जो मैं बताने वाला हूँ ना मेथड, वो मेथड से भाई एक परसेंट नहीं, दस परसेंट नहीं, पचास नहीं, 99 नहीं, मैं टोटल बोल रहा हूं 101% आपकी आईडी अनबैन हो जाएगी। तो भाई क्या मेथड है, ऐसा मैंने क्या निकाल लिया है वो आप देख के भाई शॉक हो जाओगे। लेकिन सिर्फ यहाँ पे देखना नहीं है, समझना भी है, क्योंकि भाई यहाँ पे आप लोग को मैं तो दिखाऊंगा कैसे क्या करना है और कुछ बातें मैं एक्सप्लेन भी करने वाला हूं, तो उसको अच्छे से समझना। तो इसी के लिए मैंने स्टार्ट में बोला है आप वीडियो को अच्छे से देखना, सुनना, समझना, भगाना मत। थोड़ी सी बड़ी वीडियो है लेकिन आपकी आईडी अनबैन से बढ़कर मुझे नहीं लगता कुछ और चीज है। यहाँ पे थोड़ा सा एमबी आपका एक्स्ट्रा चला जाएगा तो यहाँ पे आपको उससे दिक्कत नहीं होगी। तो चलो आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे एक एक मेथड में समझा देता हूं डिटेल में। तो सबसे पहले इसके लिए आपको प्ले स्टोर पे आ जाना है और प्ले स्टोर पे आ जाने के बाद यहाँ पे एक अलग से आपको ब्राउजर डाउनलोड करना है। अगर आप लोग के पास ये ब्राउजर होगा, वो ब्राउजर का नाम मैं बता देता हूं, पहले यहाँ पे सर्च करके, वो ब्राउजर है कीवी ब्राउजर। देखो बहुत सारे लोग को उसमें हो भी सकता है ये ब्राउजर, तो जिसके पास भी है उनको भी एक काम करना है, आप लोग को ना इसको अनइंस्टॉल कर देना है और इसको अनइंस्टॉल करने के बाद आप वापस से इसको इंस्टॉल कर लेना। देखो कीवी ब्राउजर प्ले स्टोर से सर्च करो और ये 85 एमबी का है, तो भाई थोड़ा थोड़ा एमबी आपका जाएगा, जैसे मेरा वीडियो देखने में, ये ऐप डाउनलोड करने में, तो भाई लेकिन आपका इससे फायदा होगा, मैं गारंटी दे रहा हूं। तो भाई ये कीवी ब्राउजर जरूरी है डाउनलोड करना, ये बात ध्यान रखना। अगर आप कीवी ब्राउजर के अलावा क्रोम ब्राउजर यूज करते हो तो यहाँ पे जो चीजें डिटेक्ट होगी ना वो भाई यहाँ पे आपको यहीं पे एक्सप्लेन कर देता हूं कि यहाँ पे आप लोग का जो डिवाइस है, जो कैचिंग मेमोरी है ना, वो सब ब्राउजर में सेव रहता है क्रोम के। तो यहाँ पे अगर आप ये कीवी ब्राउजर डाउनलोड करते हो तो यहाँ पे एक फ्रेश ब्राउजर रहेगा और एक फ्रेश ब्राउजर से आप लोग जो मेथड करोगे उससे आप लोग का आईडी अनबैन हो जाएगा। इसी के लिए मैंने यहाँ पे आप लोग को कीवी ब्राउजर का सपोर्ट लेने बोला है, ना कि क्रोम ब्राउजर, ना कि कोई और ओपेरा या यूसी ब्राउजर, जो भी इस, वैसे यूसी ब्राउजर तो है नहीं, तो जो भी ब्राउजर इस्तेमाल करते हो वो ब्राउजर का ना इस्तेमाल करें। तो ये जैसे डाउनलोड हो जाता है, आप लोग को बस करना क्या है, ये ब्राउजर को ओपन कर लेना है। देखो मैं एमुलेटर में कर रहा हूं, एमुलेटर और मोबाइल स्क्रीन में फर्क नहीं होता है, बस फर्क स्क्रीन का होता है। एमुलेटर की स्क्रीन बड़ी होती है तो इसके लिए आपको ये सब बड़ा बड़ा दिख रहा है, और मोबाइल की स्क्रीन छोटी होती है तो इसके लिए आपको छोटा दिखेगा, ठीक है। तो चलो इसको ओपन कर लेना आप अपने मोबाइल में, यहाँ पे मैं अपने एमुलेटर में ओपन कर रहा हूँ और इसके बाद इसको यहाँ पे कंटिन्यू कर देना। और जैसे यहाँ पे आप कर लोगे तो आपको ये थ्री डॉट पे आ जाना है और यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे सेटिंग दिखेगा और सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग को सर्च इंजन दिखेगा, इस पे क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। और नीचे आने के बाद आपको दो गूगल दिखेगा, एक ये वाला एक ये वाला, आप दोनों पे से किसी पे भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इंग्लिश वाले पे रख देता हूँ और यहाँ पे फिर बैक आ जाऊंगा। बैक आने के बाद वापस से बैक और यहाँ पे आपको सर्च करना है। मैंने यहाँ पे इसके लिए बोला है कि ये डायरेक्टली गूगल में सर्च हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है और सर्च क्या करना है, देखो जो मैं सर्च कर रहा हूँ वही आपको भी करना है सर्च। यहाँ पे आपको लिखना है रेडीम ड्रॉप एचडी।
देखो ये मेरी पर्सनल वेबसाइट है जहां पे आपको मैंने पूरा एक सेटिंग सेव करके रखा है। तो आपको ये वेबसाइट पे आ जाना है और यहाँ पे आने के बाद एक्सेप्ट जो भी पूछेगा ये एक्सेप्ट कर देना। ये कुकीज होता है। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे आप लोग को दिखेगा ये सर्च वाला लोगो। देखो ये सर्च वाला लोगो दिख रहा है, आप लोग को दिख जाएगा आप लोग के मोबाइल पे, और इस पे आपको कर देना है क्लिक। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप लोग को ना यहाँ पे सर्च क्या करना है, एफ एफ। देखो जो मैं सर्च कर रहा हूँ ना वही सर्च करना है आपको। आपको सर्च करना है F F I D unban. जो मैं स्पेलिंग लिख रहा हूं वही आप भी लिखना और उसके बाद सर्च कर देना। यहाँ पे क्लिक करके या एंटर दबा दोगे तो भी आ जाएगा। और यहाँ पे आप स्क्रॉल करोगे तो आप लोग को दिखेगा rare species F F I D unban, ये लिखा हुआ दिखेगा। इस पे आपको कर देना है क्लिक। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे और उसके स्क्रॉल करके नीचे आना, आपको बहुत सारे अलग अलग फोटोज दिखेंगे एनिमल के, तो ये सबको अवॉइड करना। आपका काम है नीचे एकदम आना है और थोड़ा टाइम लगेगा। देखो यहाँ पे ज्यादातर फोटो है। यहाँ पे नीचे आने के बाद आप लोग को यहाँ पे एक लिंक मिल जाएगा। देखो यहाँ पे आप लोग को दो लिंक मिलेगा, एक आईडी अनबैन रिक्वेस्ट वाला और जो दूसरा ब्लू कलर का लिंक है अनबैन डिस्क्रिप्शन वाला। अब यहाँ पे आपको फिर से अच्छे से समझा देता हूं। देखो ये आईडी अनबैन रिक्वेस्ट वाला ना जो मेथड है ये एक मेथड हो गया, और जो दूसरा मेथड है वो अनबैन डिस्क्रिप्शन वाला। तो दो मेथड आपको बताने वाला हूं। दोनों मेथड भाई बहुत इंपॉर्टेंट है और दोनों एक दूसरे से लिंक है, कुछ अलग मेथड नहीं है, बस आपको दो पार्ट में बताने वाला हूं, मतलब यही वीडियो में दो मेथड रहेगा, ठीक है। तो पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे आ जाना है और जब ये आपको दिखेगा आपको क्लिक कर देना है आईडी अनबैन रिक्वेस्ट वाले इस पे। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग को इस तरीके से बटन आएगा स्टार्ट वेरिफिकेशन का, इस पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद 10 सेकंड वेट करना है और वेट करने के बाद वेरीफाई टू कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे वेरीफाइंग होगा और क्लिक here to continue पे आपको कर देना है क्लिक। और जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप लोग आ जाओगे यहाँ पे ये वाले पेज पे freefire FF customer service login पे। देखो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, जो मैं प्रोसीजर बताया हूं ना वो प्रोसीजर फॉलो करके यहाँ पे आ जाओ और जो आपको मैंने बताया है लिंक पे उसी लिंक पे क्लिक करके आना। अगर कोई और तरीके से आप आओगे जाओगे तो भाई मुझे बोलना मत, मैंने एकदम सिंपल तरीका बताया है वो तरीका आप फॉलो करो। और आप जब यहाँ पे आ जाओगे तो अब आपको करना क्या है, अब आपको ना यहाँ पे ये देखना है आपकी आईडी कौन से प्लेटफॉर्म की है। Facebook की है तो Facebook पे क्लिक करना है, वीके की है वीके की, गूगल की है तो गूगल पे क्लिक करना। अगर आपकी एप्पल की आईडी है तो एप्पल पे क्लिक करना, ट्विटर की है तो ट्विटर पे। तो भाई यहाँ पे मैं नॉर्मली जो लॉगिन करने वाला हूँ अपनी एक दूसरी आईडी करने वाला हूँ। यहाँ पे मैं गूगल पे क्लिक करता हूँ, गूगल की आईडी वो मेरी। आप लोग को यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डाल देना है, जो भी आपका free fire आईडी बैंड हुआ है, ठीक है, वही आईडी डालना है। जो भी जीमेल आईडी बैंड हुई है ना आपकी फ्री फायर की, वो आईडी यहाँ पे डालना है। तो जैसे कि ये वाली आईडी मेरी यहाँ पे मैंने डाल दिया है। अब यहाँ पे मैं इसको नेक्स्ट कर देता हूँ और यहाँ पासवर्ड डालने के बाद स्क्रॉल करके नेक्स्ट कर देना और यहाँ पे आप लोग की आईडी लॉगिन हो जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हो आईडी जब लॉगिन हो जाएगी तो एक बार चेक कर लेना सही आईडी लॉगिन हुई कि नहीं। तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे आपका आईडी का नाम आ जाएगा, ठीक है। अगर आपका आईडी का नाम यहाँ ऊपर दिखा रहा है तो यहाँ पे समझ लो आईडी आपकी लॉगिन हो गई है। और उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आना है और आप लोगों को यहाँ पे दिखेगा ये वाला बॉक्स। देखो ये बॉक्स पे ना ये माइनस दिखेगा, ये इस पे आपको क्लिक करना है और आप लोग को नीचे बहुत सारी चीजें दिखेगी, ये सब अवॉइड करो। आप लोग को सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे क्लिक करना है, कौन सा बैन अपील पे। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक करोगे, देखो आप बोलोगे यार ये चीज मैंने पहले देख चुका है, तो भाई ये चीज जो मैं बता रहा हूँ ये अलग है और जो आपको दूसरे यूट्यूबर्स ने बताए हैं वो भाई आपको सही से समझाया नहीं है और जो बताना था मेथड वो मेथड नहीं बताए, उनको अपना व्यू लेना था, बस वो भाई व्यू ले लिया, उनका काम बन गया। लेकिन यहाँ पे आपको एक जेन्युइन तरीका बता रहा हूँ, जेन्युइन ट्रिक है। तो यहाँ पे आपको बैन अपील पे क्लिक करना है और जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका यू आई डी आ जाएगा और नाम आ जाएगा। और देखो जिसका भी अगर यहाँ पे मैंने बोला जिसका भी नाम आता है ना ऊपर के साइड, देखो मैं नीचे था, यहाँ नीचे के साइड था और मैं स्क्रॉल करके ऊपर जा रहा हूँ, तो यहाँ पे मैंने बोला अगर आपके आईडी का नाम आ रहा है तो समझ लो लॉगिन हो गया। अगर नहीं भी आ रहा है तो आप लोग को जो मैंने बताया है ना बैन अपील वाला, इस पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद अकाउंट यूआईडी अगर आपकी आ रही है तो अच्छी बात है, अगर नहीं आ रही है तो आपको अपना गेम का जो यूआईडी है वो यहाँ पे आपको डाल लेना है। और जैसे यहाँ पे डाल लोगे, देखो वैसे ऑटोमेटिक आ जाता है, अगर नहीं आता आपको मैनुअली डालना है, तो 99% लोग का ऑटोमेटिक आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये यूआईडी आ जाएगा, ये आपको डाल लेना है। और उसके बाद यहाँ पे आपका जो निक नेम है वो भी ऑटोमेटिक आ जाएगा, नहीं है तो आपको अपना निक नेम डाल देना है जो आपने अपने आईडी में लगाया था, ठीक है। ये तो बात हो गई ये चीज की। अब नीचे आप स्क्रॉल करोगे तो नीचे आपको दिखेगा स्क्रीनशॉट ऑफ बैन मैसेज। तो भाई आपको ना अपने स्क्रीन पे जाना है, freefire ओपन करना है और वहां पे जो भी मैसेज पॉपअप हो रहा है, जैसे कि आपकी स्क्रीन पे ये वाला मैसेज पॉपअप हो रहा है, there are abnormal activity with your account, it has been suspended. तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो और स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप लोग को ये स्क्रीनशॉट ना अपलोड करना है, नीचे आना है और यहाँ दिख रहा है अटैचमेंट, तो यहाँ पे आपको ऐड करना है और जो भी आपकी फाइल है जो आपने स्क्रीनशॉट लिया है वो यहाँ पे ऐड कर देना है। जैसे देख सकते हो ये मैंने स्क्रीनशॉट ऐड कर दिया है मेरा, और ये ऐड जैसे हो जाएगा आप लोग को वापस से ऊपर जाना है और यहाँ पे जाने के बाद अब आप क्लिक करना है प्राइवेसी पॉलिसी पे और यहाँ पे क्लिक करके इसको ब्लू टिक कर देना। और ये होने के बाद आप लोग को स्क्रॉल करके अब यहाँ पे जो मेन जो चीज है ना वो है डिस्क्रिप्शन। तो देखो आप लोग ने जब अपील किया था पहले, वो टाइम आप लोग ने अपने हिसाब से डिस्क्रिप्शन लिखा था, लेकिन ऑफिशियल जो डिस्क्रिप्शन होता है वो क्या चीज होता है वो आप लोग को भाई किसी ने सही से बताया नहीं था। और भाई डिस्क्रिप्शन जो होता है ना वो एकदम जेन्यून होना चाहिए, ऐसा नहीं कि भाई कुछ भी लिख दिया भाई मेरी आईडी वापस कर दो, प्लीज रिटर्न माय आईडी, वो सबसे काम नहीं चलता है। अगर आपने भाई 10-15 लाइन का लिखा भी था तो उसमें क्या-क्या चीज कवर होती है वो आपने सही से नहीं लिखा था, क्योंकि भाई जो फॉर्मेट होता है ना उसमें क्या क्या चीज होती है। एक तो आपको बताना है कि भाई आपकी आईडी बैंड हो गई है, क्या रीजन है, क्यों बैंड हुई और क्या गलती किया था, और भाई उसके लिए आपको दो तीन बार डिस्क्रिप्शन के अंदर ना माफी भी मांगना है। देखो माफी मांगना है और गलती का यहाँ पे आपको रिग्रेट भी होना चाहिए, वो भी आपको लिखना है, और क्यों हुआ था और क्यों किया था आपने वो रीजन भी लिखना है। तो भाई ये सब लिखने के लिए आपको अच्छा खासा लंबा डिस्क्रिप्शन चाहिए, वो भी ऑफिशियल तरीके से। यहाँ पे आप लोग को मैंने बताया था जो अनबैंड का डिस्क्रिप्शन था, ब्लू कलर का लिंक था जो, वो आपको क्रोम में ओपन करना है। देखो क्रोम में आ जाओ और आपको यहाँ पे फिर सर्च करना है रेडीम ड्रॉप एचडी करके, और ये सर्च करोगे तो ये वाली वेबसाइट मिल जाएगी और इसको ओपन कर लेना। और यहाँ पे आप एक्सेप्ट करके जो भी आ रहा है, और यहाँ पे सर्च पे आना और यहाँ पे सर्च करना F F I D unban करके, और जैसे ये सर्च कर लोगे तो यहाँ पे आप लोग को देखने मिल जाएगा ये वाला आईडी अनबैन वाला, और नीचे आ जाना एकदम, और यहाँ पे आप लोग को देखने मिल रहा अनबैन डिस्क्रिप्शन। तो भाई इस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग को स्टार्ट वेरिफिकेशन आएगा और यहाँ पे क्लिक करना है और 10 सेकंड रुकना है। उसके बाद आपको वेरीफाई टू कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे फिर वेरीफाइंग आएगा और फिर क्लिक here to continue पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग के सामने यहाँ पे आप लोग को पूरा ऑफिशियली डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। देखो यहाँ पे आप लोग को क्लिक करके इसको पूरा यहाँ पे कॉपी कर लेना। देखो सेलेक्ट ऑल करना है और सेलेक्ट ऑल कैसे करोगे आप, इस पे ना क्लिक करके रखो, यहाँ पे कहीं पे भी ऊपर के साइड क्लिक करके रखो और इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप लोग को सेलेक्ट ऑल पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पे वापस से कॉपी का ऑप्शन आ जाएगा, कॉपी करना है। देखो आप लोग कहीं पे भी क्लिक करो, देखो चाहे बीच में या कहीं पे भी, देखो जैसे मैं एकदम बीचों बीच करता हूँ क्लिक, और यहाँ पे क्लिक करने के बाद सेलेक्ट ऑल का ऑप्शन आ रहा है और फिर ये कॉपी वाला ऑप्शन भी आ रहा है, तो यहाँ पे कॉपी कर लूंगा, ये पूरा कॉपी हो गया। और इसके अंदर मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है। तो यहाँ पे आप लोग को ना अपना यहाँ पे कुछ अलग से ऐड नहीं करना है, क्योंकि ये भाई ऑफिशियली यहाँ पे बनाया गया है डिस्क्रिप्शन, जो कि यहाँ पे मैं आपको क्लियरली बता दूं ये मेरे फ्रेंड की ओर से बनाया गया है, जो कि ये भाई बहुत वर्किंग ट्रिक, बहुत ही वर्किंग डिस्क्रिप्शन है, इससे अनबैन हो जाता है। तो ये डिस्क्रिप्शन कॉपी आपने कर लिया, तो अब आपको क्या करना है, अब आपको अपने वापस से कीवी ब्राउजर में जाना है, जहां पे आपने ये सेव करके पूरा ये सब कुछ रखा है, ठीक है। तो ये सब मैंने आपको बताया, ये अपलोड कर देना है, यहाँ पे टिक करना है, ठीक है। ये सब, ये सब होने के बाद अब आपको अपना डिस्क्रिप्शन ना यहाँ पे पेस्ट करना है, यहाँ पे क्लिक करके रखो, फिर पेस्ट का ऑप्शन आएगा, ये पेस्ट कर देना है। और यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन रेडी था ये ऑटोमेटिक यहाँ पे देख सकते हो आ गया है। अभी देखो अब जाना नहीं, यहाँ पे काम नहीं खत्म हुआ है, मुझे पता भी आप बोलो यहाँ पे काम खत्म, मैंने आपको बोला है, आपको प्रूफ भी बताऊंगा और आपको कुछ चीजें भी समझाऊंगा। ये चीज करने के बाद यहीं पे काम नहीं खत्म होता है कि यहाँ पे भाई बस नीचे आया, मैंने सबमिट किया, बस काम खत्म, बैक करो और जाओ अपना ये काम करो। नहीं नहीं रुको, अभी अभी यहाँ पे भाई सिर्फ डिस्क्रिप्शन हुआ है, अभी एक और चीज बाकी है।
ठीक है, वो क्या चीज अभी मैं बता रहा हूँ। तो देखो यहाँ पे आप लोग ने ये चीज ऐड कर लिया है, तो ऐड करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे एक्स्ट्रा ऐड नहीं करना है। जैसे अगर आप सोचो कि यहाँ पे मैं अपने हिसाब से और कुछ लिख दूं तो भाई कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपको भाई जैसे लिखा है वैसे ही लिख देना है, मतलब कॉपी पेस्ट कर देना है। और यहाँ पे आप लोग को स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप लोग का जो ये रिक्वेस्ट है ये हो जाएगा। देखो your request was successfully submitted, ये आपका रिक्वेस्ट हो गया सबमिट। अब आपको मैं बता दूं कि आपने जो रिक्वेस्ट किया है ना, ये रिक्वेस्ट freefire की ओर पहुंच गया है और आप लोग को यहाँ पे देखने मिल जाएगा नीचे की ओर। देखो ये टिकट ओपन है, देखो आप नीचे आओगे ना, देखो आपको बता दूं कि ये जो ऑप्शन दिख रहा है ना माय रिक्वेस्ट वाला, ये माय रिक्वेस्ट पे आपको क्लिक कर देना और यहाँ माय रिक्वेस्ट पे क्लिक करोगे तो आप लोग को नीचे आना है और यहाँ पे देखो यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे सब्जेक्ट लिखा रहेगा और आईडी लिखा रहेगा। देखो अभी, अभी आपको पहले ये बता दूं कि यहाँ पे आने के लिए क्या करना होगा। यहाँ पे आने के लिए आप लोग को ना ये मेरी वाली वेबसाइट पे आना है और ये आईडी अनबैन रिक्वेस्ट पे क्लिक करके वो वाले पेज पे चले जाना है और जैसे आप लॉगिन कर लोगे तो यहाँ पे आप लोग को देखने मिल जाएगा आपका नाम और यहाँ पे माय रिक्वेस्ट देखने मिल जाएगा। इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग आ जाओगे माय रिक्वेस्ट पे और आप लोग का ये जो सेक्शन दिख रहा है ना देखने मिल जाएगा कि आप लोग का जो आपने रिक्वेस्ट किया था उसका क्या यहाँ पे स्टेटस है। जैसे कि आपने यहाँ पे देख लिया है कि यहाँ पे लिखा है माय सब्जेक्ट के बारे में, माई freefire आईडी वाला जो आपने डाला, जो मैंने आपको दिया था, और आपका आईडी रहेगा यहाँ पे और यहाँ पे ये आईडी रहेगा। ये आईडी आपका आईडी नहीं है, ठीक है। ये जो आईडी है ना, ये आईडी आपका यूआईडी नहीं है, मैं क्लियर कर दूं। ये आईडी है मतलब जो आपने रिक्वेस्ट किया है freefire को वो रिक्वेस्ट आईडी है, ठीक है। तो ये कंफ्यूजन मत होना यार, यहाँ पे मेरा ये आईडी गलत है तो मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया, ये आईडी आपका नहीं है, तो ये कंफ्यूजन मत करना और नीचे कमेंट मत करना कि भाई मेरी आईडी यहाँ पे गलत दिखा रहा है। और उसके बाद यहाँ पे बताया कि आपने ये कब क्रिएट किया था, तो भाई दो मिनट पहले, और लास्ट एक्टिविटी दो मिनट पहले, और स्टेटस क्या है। देखो मेन क्या होता है मालूम, स्टेटस जब तक ये ओपन है तो मतलब यहाँ पे freefire आपके आईडी पे अभी यहाँ पे रिव्यू कर रहा है। और भाई यहाँ पे और रिव्यू यहाँ पे पूरा सक्सेसफुली होने में यहाँ पे जो नॉर्मली टाइम लगता है ना, आपको बता दूं एक हफ्ता या ज्यादा से ज्यादा एक महीना लगेगा। जी हाँ दोस्तों, सेवन डेज से लेके थर्टी डेज के बीच में आपका ये जो स्टेटस है ये चेंज होगा। अगर आपकी नसीब अच्छी रही तो भाई चौबीस घंटे या अड़तालीस घंटे में ये स्टेटस पे आपको समझ में आ जाएगा कि भाई यहाँ पे आपका आईडी अनबैन हुआ कि नहीं। अगर इन केस किसी का यहाँ पे चौबीस घंटे या अड़तालीस घंटे में यहाँ पे आपको आ जाता है क्लोज का ऑप्शन, तो भाई यहाँ पे आप लोग समझ लेना कि आपका जो रिक्वेस्ट है वो रिजेक्ट कर दिया है freefire ने। तो फिर यहाँ पे आपको निराश नहीं होना है, यहाँ पे आपको फिर क्या करना है, फिर से आपको ऊपर जाना है और ऊपर जाने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे सबमिट अ रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है। अब देखो ये वहां पे क्लिक करने का मतलब क्या है कि आपको फिर से अपील करना पड़ेगा, जो मैंने आपको मैसेज दिया है वही मैसेज डालना है, स्क्रीनशॉट वही डालना है, प्राइवेसी पॉलिसी भी टिक करना है, स्क्रीनशॉट यहां से आप डाल लेना, और जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन दिया है फिर से वही डालना है। अब मैं ये वापस से क्यों बोल रहा हूं, इसके लिए बोल रहा हूं क्योंकि यहाँ पे भाई साहब freefire ना मैनुअली नहीं चेक करता है। freefire के बहुत सारे बोट्स लगे हैं, तो जैसे आप रिक्वेस्ट करते हो यहाँ पे तो बोट यहाँ पे नॉर्मली देखता है, भाई यहाँ पे ये मैसेज आया उसका रिप्लाई दे दो, भाई यहाँ पे आपने भाई गलती किया है और नहीं अनबैन होगा आपका आईडी। तो भाई यहाँ पे आपको ना जब भी ये क्लोज हो जाता है फिर से करना है और फिर से इसको ओपन कर देना है, ठीक है। आपको बार बार यहाँ पे रिक्वेस्ट करते जाना है, सबमिट रिक्वेस्ट करते जाना है, जब भी ये क्लोज कर देगा। और मैं गारंटी दे रहा हूं हफ्ता दस दिन या थर्टी डेज में आपका आईडी अनबैन हो जाएगा हंड्रेड एंड वन परसेंट। देखो कभी-कभी चौबीस घंटा या अड़तालीस घंटा या तीन चार दिन में भी यहाँ पे स्टेटस क्लोज हो जाता है। और जैसे क्लोज होता है आपको देखना आईडी अनबैन हुई कि नहीं। अगर अनबैन हो गई तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि भाई आपका ट्रिक काम किया, और आपको हार्ट भी दूंगा और लाइक भी दे दूंगा। और यहाँ पे अगर क्लोज आता है और आपकी आईडी अनबैन नहीं हुई है तो फिर से वही प्रोसीजर रिपीट करना है, सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक करके, और भाई यहाँ पे फिर से वही करना है और फिर क्लोज होता है तो भाई यहाँ पे आप लोग को फिर से ओपन करना है सबमिट पे क्लिक करके। मतलब ये प्रोसीजर ना कम से कम आप जब तक करते रहो जब तक आपकी आईडी अनबैन नहीं होती और जब तक ये रिक्वेस्ट किसी इंसान के पास नहीं जाता है, क्योंकि ये रिक्वेस्ट रोबोट के पास जाता है। रोबोट नॉर्मली उनको एक टारगेट दिया जाता है, भाई ये मैसेज आता है उनका ये रिप्लाई देके क्लोज कर दो स्टेटस, ठीक है। तो समझ गए मेरा बोलने का मतलब क्या है, जब तक किसी इंसान के पास ये रिक्वेस्ट नहीं जाएगा तो भाई आईडी अनबैन नहीं होने वाली है। तो ये चीज क्लियर कर देता हूं बार बार, आपको यहाँ पे हार नहीं मानना है भाई नहीं अनबैन होने वाली, अनबैन होगा, इसका प्रूफ भी बताने जा रहा हूं मैं। देखो अनबैन होने का मतलब ये है, आईडी अगर ये रिक्वेस्ट, ये रिक्वेस्ट अगर किसी इंसान के पास पहुंच गया, जो भी बंदे बैठे, देखो इतने बंदे नहीं बैठे एक एक मैसेज एक एक रिक्वेस्ट ओपन किया जाए, क्योंकि रिक्वेस्ट के अंदर अगर आप आके देखोगे तो यहाँ पे बहुत टाइप के अलग अलग रिक्वेस्ट है। और भाई इतने बंदे नहीं है कि हर रिक्वेस्ट, ज्यादातर तो रिक्वेस्ट यहाँ पे पेमेंट इशू का आता है और पेमेंट इशू के वजह से यहाँ पे भाई ये सब चीजों पे ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं इंसान लोग, जो नॉर्मली इंसान लोग ध्यान देते हैं पेमेंट को लेके करते हैं, क्योंकि भाई पैसा यहाँ से वहां हुआ तो गेम का नाम खराब होगा। तो जो मैनुअली इंसान काम करते हैं वो पेमेंट पे ज्यादा करते हैं और ये सब पे नॉर्मली बोट काम करते हैं। तो ये सब पे इंसान बहुत कम रखे गए हैं। तो जब तक भाई ह्यूमन के पास नहीं जाएगा, देखो इंसान बोलने में थोड़ा अजीब लग रहा है तो ह्यूमन बोलूंगा, तो जो जब ह्यूमन के पास अपील आपका जाएगा बैन का, तो भाई वो आपका आईडी ना सीरियसली में रिव्यू करेगा और उसको अनबैन कर देगा, ये मैं गारंटी दे रहा हूं। तो रिक्वेस्ट करते रहना है और रिक्वेस्ट जब तक करो जब तक आपका आईडी अनबैन नहीं होता है। और अभी आप बोलोगे प्रूफ क्या है, तो भाई इसका प्रूफ आपको मैं दिखा देता हूं। यहाँ पे आप लोग को यूट्यूब पे मैं प्रूफ दिखा देता हूँ। यूट्यूब पे आपको सर्च करना है टेक प्रो हर्ष करके। देखो मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, टेक प्रो हर्ष सर्च करोगे तो ये वाला चैनल दिख जाएगा और यहाँ पे आप आ जाओ और ये देखो भाई ये बंदे ने सीरियसली में अनबैन करके दिखाया है। तो भाई यहाँ पे अनबैन का इसने ट्रिक भी वही सेम बताया है और आपको यकीन नहीं होता है तो ये वीडियो जाके देख लो भाई, यहाँ पे मैं दिखा नहीं सकता हूँ वरना यहाँ पे कॉपीराइट का भी इशू हो सकता है। तो भाई यहाँ पे जो मैंने आपको मेथड बताया है ना भाई, 101% वर्किंग है, आप करके देखो 101% आपका आईडी अनबैन हो जाएगा। तो जाने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर देना। और भाई वीडियो मेहनत लगी है तो भाई करके जाना और वीडियो को शेयर कर दोगे दिल से अच्छा लगेगा। भाई देख सकते हो बड़ी वीडियो बनी है, लेकिन भाई बहुत डिटेल में अच्छे से एक्सप्लेन किया है और उम्मीद करता हूं आपको इससे हेल्पफुल मिलेगा और आपका आईडी अनबैन हो जाएगा। और जिसका भी अनबैन होता है, मेरा रिक्वेस्ट है कमेंट में जरूर से कमेंट करके बता देना कि भाई आपका ये ट्रिक से भाई आईडी अनबैन हो गया है, और आपके कमेंट को मैं लाइक और हार्ट दूंगा जिसका भी आईडी अनबैन होगा ये ट्रिक से। अगर आप लोग को नहीं समझ में आया है तो भाई यहाँ पे आप लोग पहले दो तीन बार ये वीडियो अच्छे से समझ लो, देख लो, उसके बाद जाके मेथड लगाना जो मैंने आपको बताया है। या तो आप ये काम कर सकते हो, ये ट्रिक ना अपने कोई दूसरे मोबाइल में चालू रखो और भाई दूसरे मोबाइल से जो ये ट्रिक मैं बता रहा हूँ वो ट्रिक आप फॉलो करते जाओ वीडियो देखते देखते, जिससे आपका टाइम भी कम लगेगा और आपको अच्छे से समझ में भी आएगा। तो जाओ जल्दी से गूगल पे सर्च करो रेडीम ड्रॉप एचडी करके और यहाँ पे आप लोग को देखने मिल जाएगी ये वेबसाइट, इस पे जाके रिडीम कोड ले लो। लेकिन जाने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे याद से कर लेना। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आप अपनी फैमिली का ख्याल रखें। Thank you, bye bye.